Hello students, this is Rajiv and you are learning on AIM'S Academy. So now we are going to discuss example 14 of chapter 5 arithmetic progression. तो रीड कीजिए, find the sum of two options, two आपको इसमें दिए हुए हैं sums, वो करने हैं आपको, ठीक है। बोल रहे हैं the first 1000 positive integers. Positive integers क्या होते हैं जरा समझिए। आप यहां पे लेट करेंगे, मतलब फर्स्ट पॉजिटिव इंटीजर है 1, सेकंड है 2, थर्ड है 3 and dash dash dash, last क्या होगा 1000। तो यहां पर a हमारे पास हो गया 1, डिफरेंस कितना आ रहा है 1, और अगर आप सही से देखें तो आपको an दे दिया है, क्या दे दिया है an, which is 1000। और साथ में अगर आप देखें तो आपको टोटल नंबर ऑफ टर्म्स भी दे दी है which is 1000, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि ये 1000th term है। हमें क्या निकालना है, सम ऑफ एन टर्म्स। तो इसके लिए अब हमारे पास दो ऑप्शन है, एक तो हमारे पास वो वाला फॉर्मूला है a 2a plus n minus 1 into d, वो भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। वरना यहां पर देखो लास्ट टर्म गिवन है, जब लास्ट टर्म गिवन होती है तो हम ये वाला फॉर्मूला यूज करते हैं, ठीक है। तो एस एन, एन की वैल्यू कितनी 1000, एन की वैल्यू कितनी 1000 डिवाइडेड बाय 2, फर्स्ट टर्म क्या है 1 प्लस ए एन क्या है 1000, तो 1000 इसको सॉल्व करेंगे तो 500 आ जाएगा इंटू 1001 मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो sum of 1000 term is this, ठीक है, ये हो गया। अब आ जाइए इस पे, वो कह रहे हैं sum of n positive integers, तो sum of n positive integers क्या होगा भाई, फॉर्मूला ये लगेगा, 2a वाला लगा दो, 2a plus n minus 1 into d, ठीक है। अब n की वैल्यू जैसे यहां पर 1000 मिल गई थी, अब नहीं पता, वो कह रहे हैं सम ऑफ एन टर्म्स बताइए, तो बेसिकली आपको फॉर्मूला बताना है। फॉर्मूला हमें ऑलरेडी पता है, लेकिन इसमें हमें a और d की वैल्यू भी पता है, तो अब आप वो और पुट कर देंगे, ठीक है। 2a, a की वैल्यू है 1 plus n minus 1 into d, d की वैल्यू भी कितनी है 1, S n is equals to n by 2, ये देखिए 2 प्लस n minus 1, क्योंकि जब आप 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आ जाएगा, ठीक है। कुछ बच्चे भाई 2 से 2 को काट देते रहे, भाई ऐसा नहीं करना बेटा, बोर्ड बांस हमेशा माइंड में रखें।
अब जरा देखिए 2 में से आप 1 सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या बचेगा, 1। अब अंदर मल्टीप्लाई कर लीजिए, 1/2 को आप यहीं पर रहने दीजिए, और या फिर ऐसा कीजिए इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो, तो n का स्क्वायर, इसको अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो n divided by 2। So this is the sum of n terms. ये नहीं है सम ऑफ n terms, ये भी है। यहां पर a और d की वैल्यू नहीं पता है तब फॉर्मूला है, जब a और d की वैल्यू पता चल जाएगी तो ये बन जाएगा फॉर्मूला। ठीक है, I hope कि ये वाला क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा क्योंकि बहुत इजी है। और अगर समझ में आ ही गया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन रखिए क्योंकि ऐसे ही वीडियोस मैं आपके साथ शेयर करता रहता हूं, और जैसे ही मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियोस अपलोड करूंगा आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एग्जाम्पल के साथ। Till then take care.